जी कैफेट, आज के लेक्चर का आघास करते है आज हमारा लेक्चर नमपर है 6 और आज के लेक्चर में हम चẹप्टर 2 स्टार्ट करने जा रहे हैं अपने नोट्स की तरतीब के लिहाज से ये जो चैप्टर नम्वरिंग मैं आपके साथ शेयर करता हूं चैप्टर नमटर 1,2 उथरी याद रखे गया यहाणी के बुक के मताविक नहीं है यह हमारी बुक क्या हमारे नोट्स के मताविक है। आई कि ग्रके बुक की तर्तीब डिफरंट है लेकिन आपको कथ सभी नोट्स के अंदर ही पहले पेज पर यह पता चल जाएगा कि इस chapter के concept sci-cab की book में किस-किस जगा पे discuss किये गए है तो आज का lecture की तरफ चलने से पहले कुछ chapter 1 के हवाले से discussion हो जाए chapter 1 हमने complete कर लिया इसके मैंने आपको assignment दिया जो आपने Monday को check करवानी है उस assignment में एक तो यह जो chapter हमने पढ़ा है हर learning objective के end पे कुछ questions है एक तो यह assignment में शामिल है और फिर एक assignment volume 2 के नाम से जिसको volume 2 कहते हैं यह आपको अलाइदा से सेट मिलता है ठीक है असल में मैंने आपको बताया था हमारे audit के paper में दो तरह के questions होते हैं एक reproduction वाले रटे वाले questions उन्हें कोते है case studies तो जो हमारी case studies होती है वो volume 2 हम उसको कहते है और जो हमारे reproduction के questions होते हैं रटे वाले वो हमने volume 1 के साथ ही लिखे होती है हाँ volume 1 में कुछ चंदे case studies भी होती है volume 1 में चंदे case लेकिन जो case study के असल practice है वो volume 2 में होए तो आपने volume 1 के भी questions करने है और volume 2 के भी questions करने है written form में आप कर सकते हैं अगर कहीं के आपको लगे कोई question duplicate हो रहा है इसका answer तो तकरीबन वो ही है जो पहले तो still कोशिश करें कि आप उसको attempt करना और मेरी recommendation आपको ये है कि ये जितने भी question है जैसे फर्स किजिए टोटल 20 questions है 5 questions volume 2 के for example 4 है शायद और 15-16 questions है volume 1 के तो सारे questions एक ही sitting में नहीं करना है जब कभी आपने practice करनी है बहतर होता है कि इससे different point of time पे practice करें यानि अभी आपने 4-5 questions कर लिए फिर उसके बाद break लगा लें फिर 4-5 घंटे के बाद दुपहर को या शाम को questions करें फिर 4-5 questions कर लिए फिर उसके बाद break लगाए ताकि आपका mind जो है ना multiple time process हो जब processing सारी की सारी एक ही time पे हो जाती है ना तो वो फिर वियन या वो learning नहीं होते थेक है तो break देके हमेशा पढ़ना बेहतर होता है इसका यह मतलब नहीं है कि आप 5-5 मिन की break देना चुरू हो जाए पांस मिन की break यह मतलब नहीं है इसका अब देट दो घंटे आपने पढ़ा फिर उसके बाद आदेप होने किंटे की break फिर देट दो गंटे बड़ा है ठीक है यह ज्यादा बहतर होता है आप चीजे रिटेन होना शुरू हो जाती है चैप्टर वन में या assignment के हवाले से कोई questions पूछना चाहते हो तो पूछ ले हाँ इस assignment में से कुछ questions मैंने चुने हुए है वो next lecture में हम discuss करेंगे आज नहीं कर रहा असुली दोर पर तो आज होने चाहिए थे लेकिन हम चुकिए आपको assignment दी हुई है assignment थोड़ी ज्यादा थी मंडे को तो मंडे को discuss होगे आज हम chapter 1 के questions को discuss करने के विज़ाए chapter 2 स्राट करने जा रहे हैं मैं चाहिए एक दफ़ा आप पहले खुद से questions साधे कर लें ताकि आपको पता हो इस question में क्या पुछा था किस लफज में आपको प्राब्लम आई discussion में participate कर सके है क्लिया कोई question पूछना चाहते हो तो पूछ लिजिए एक मिन्ट है आप ने कोई question पूछा था है एक स्टोन का question यह है कि सर आई कैप की book के भी कुछ questions हैं तो वो हमने आई कैप की book से जाके करने का reference दिया हुआ है फियाद रखें आई कैप की book के जितने भी questions है वो 160 यह 71 जितने भी questions है वो सारे के सारे हमारे books में cover हो जाते हैं अगर आप हमारी वाली book volume 1 और volume 2 दूनों use कर रहे हैं तो आई कैप की book का एक-एक question cover हो जाता है अचा अगर एक-एक question cover हो जाता है तो फिर आई-कैप के question bank का reference देने की क्या जरूरत है इसलिए कि कुछ student ऐसे होते हैं जो कि आई-कैप की book से पढ़ रहे होते हैं ठीक है option है ना लाजमी तो नहीं है कि आप यह book यूज चाहें सहीं है लेकिन अगर को student दूसरी book से पढ़ना चाहते हैं बिल्कुल पढ़ सकता है कोई problem तो उनकी असानी के लिए reference दिए गये हैं कि अगर आप ने जो student हमारे books या volume यूज कर रहे हैं उन्हें आई-कैप की तरफ जाने की कतन कोई जरूरत नहीं है सारे session में उन students ने किताब आई-कैप की खोल के भी नहीं देख नहीं है और की question जी audit engagement और reasonable assurance engagement क्या एक ही चीज है येस एक ही चीज है ठीक है हमारे syllabus किया तक एक ही चीज है लेकिन assurance engagement और audit engagement ये एकी चीज नहीं है ये assurance engagement दो तरह की होती है audit उसकी एक टाइप है review उसकी दूसरी टाइप है ठीक है और की question questions जितने भी होंगे वह हम इंशाला मंडे को discuss करेंगे ठीक है बाकी concept में कोई ऐसी चीज है जो आपको समझ नहीं तो पूछ ले हाइब्रिड में से अगर कोई question पूछना चाहता है तो जी जी बिल्कु पूछिए जी जी मैक्समेन करता हूँ इनका question yes one का के sir जो statutory audit होगा इसमें reasonable assurance दी जाती है limited assurance या दोनों में से कोई भी दे सकते हैं याद रखे question के अंदर ही answer चुपा है statutory audit statutory audit तो इसका मतलब इसमें कौन सी assurance होगी हमेशा reasonable assurance होगी तो statutory audit में हमेशा reasonable assurance दी जाती है और अगर ये जिन स्ट्रोंट ने question पूछा इनी से दूसरा question मेरा अगर statutory review हो तो इसमें बताईए कौन सा level of assurance दिया जाता है ने जिन स्ट्रोंट से question पूछा था hybrid में उनी से जी भाई बताईए हाँ limited होगा शाबाज ठीक है तो audit चाहे statutory हो चाहे non-statutory हो इसमें level of assurance कौन सा होगा reasonable और इसी तरह review चाहे statutory हो चाहे non-statutory हो इसमें level of assurance क्या होगा moderate या limited ठीक है और की question जी अगर time limited होगा तब ही sampling होगी या हर audit में होगी देखें normally time limited ही होता है unlimited time तो किसी के पास में नहीं है इसलिए sampling होती है लेकिन फर्ज कीजिए अगर time unlimited है अगर time unlimited है तो आप sampling की बजए 100% testing भी कर सकते हैं जब sampling नहीं करेंगे तो मतलब क्या होगा 100% testing 100% testing कर सकते हैं बलकि आपकी इस बात से मुझे एक याद आ गया question icap का एक member था चार्ड़ेट कम जो प्रेक्टिस करते हैं या नहीं फर्म में जिनकी उसने question पूता था icap से क्या हमारा client है छोटा सा client है चंदे transactions हैं उसने हमें कहा है कि आप हमारी सारी के सारी transaction को check करो कि क्या हम absolute assurance दे सकते हैं हंडर प्रसंट transaction उसने कहा है राके हमारी limitation की reason है हाँ इसका icap ने जवाब दिया था नहीं दे सकते चाहे आप सारी कि सारी transaction क्यों ना चेक कर रहें नहीं दे सकते क्यों कि दूसरे limitations भी तो है आप ठीक है प्रवीन फार बैड़ एट को भी चेक करेंगे लेकिन क्या उसको 100% accuracy के साथ चेक कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं तो future पर बेस्ट कर रहे हैं ठीक है तो time and cost limitation सिर्फ एक reason है नहरे limitation में से अगर इसको आप खतम कर भी दें तो still बाकी की नहरे limitation की reason तो है तो इसी लिए आप absolute assurance कभी भी प्रवाइड नहीं कर सकते हैं क्लियर होगे जाए जी और की question जी maturity का concept क्या error या fraud के लिए same होता है नहीं मैं इस स्वाल का जवाब नहीं देना चाहता था लेकिन बाराल दे दिया नहीं different होता है common sense की बात है क्या भला error में तो चलो हम कहें ना छोटा हो गया तो माफ कर दो अगर कोई fraud करे और छोटा fraud आप माफ कर देंगे आप इसको cashier ने सोरबे का fraud किया माफ कर देंगे आप वो अगली दफ़ा 1000 का fraud करेगा तो fraud के उपर हम compromise नहीं करते हैं कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन पर materiality level अपलाए नहीं होता रिश्वत लेने वाला रिश्वत देने वाला अच्छा इसमें कोई materiality level है कि इतने तक की रिश्वत होना तो नहीं है तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन पर materiality level अपलाए उसमें small amounts भी significant समझी जाते हैं उसमें small amount भी सिखने हैं तो फराड उन में से एक example है कि अगर की छोटा भी फराड करे ना तो उसको माफ नहीं करना कि छोटा फराड था तो बड़े फराड होने का नजार कर ले उसको उधर ही ठीक करना जी वन बैवन जी उसमें ज्यादा थे तो अगर इन वाइसिस ठीक बनी हुई है तब तो हमें evidence मिल गया और हमने unmodified report दे दे अगर इन वाइसिस ही गलत बनी हुई है तो फिर हमें evidence कैसे मिलेगा जो आप सुनिए अगर इन वाइसिस ही गलत बनी हुई है तो यह भी एक evidence है क्या evidence है कि financial statements गलत है यह भी evidence तो है यह भी किस इन वाइसिस का evidence है financial statements गलत है इस सूरत में हम modified report देंगे यह कैसे verify करेगा इन वाइसिस ठीक है के गलत अच्छा यह न आप थोड़ा सा audit की detail में जा रहे है मैं भी topic का हिस्सा नहीं था लेकिन आप कह रहे हैं तो मैं आपके question को लेके चलना हूँ तो अगर थोड़ा सा आ इनका question यह है कि क्या question था हां इन्वाइस इस गलत है तो order को कैसे पता चलेगा कि इन्वाइस गलत है देखें इन्वाइस बनी है फर्ज कीजिए एक हजार unit sale किये at the rate of rupees 20 अब अगर client ने इसको कर दिया है 10,000 units at the rate of 200 इन्वाइस गलत बनी है तो कैसे थाबित होगा कि गलत है यही है ना हम as a writer client को जाके कहते हैं sir आपकी sales account में एक बड़ी sales की figure आ रही है यह 2 million की इसको निकाल ले client हमें इन्वाइस देगा आपका क्या ख्याल है हम सिरफ एक evidence में सिरफ एक ही चीज़ चेक करते हैं कि multiple sources से multiple evidence लेते हैं multiple जब इन्वाइस हमारे सामने आती है ना हम उसे करते हैं ठीक है sir यह इन्वाइस अकाउंट के साथ मैच हो गई लेकिन इन्वाइस भी तो गलत हो सकती है ज़रा इसकी good dispatch note भी तो बनाओगा ना इसका good dispatch note भी दिखाए जिसमें पता चले हमें इतनी ही quantity dispatch हुई यह अगर फर इसका तो agreement होगा आपका बही जब भी सेल होती है उसे पहले agreement होता है ना बायरोल सैलर का हम कहेंगे वह sales order दिखाओ sales agreement दिखाओ वहां से फिर rate confirm करते हैं तो यह सारी जी जाद रखी इन्वाइस को हम चेक करते हैं और हमें पता चल जाता है जितना ज्यादा नीचे documents को चेक क करते जाएंगे आप उतना ही ज्यादा शूर होते जाएंगे कि यह ठीक है जहां पर आपको reasonable assurance मिल जाए कि यह sales वहां पर रुख जाएं जैसे अब आगे आप यह भी मेरी तसल्ली इतनी कुछ चेकिंग के बाद हो जाएगी लेकिन हो सकता है आप यह कहें sir sales agreement भी तो हो सकता है good dispatch note भी तो गलत हो अगर आपको लगए तो आप इसका मजीद sporting document भी चेक कर सकते हैं ठीक है वो आपकी अपनी judgment है लेकिन याद रखे हमें अगर लगे के कोई चीज़ गलत हो सकती है तो हम उसको मजीद further sporting documents के जरीए से confirm करते हैं verify करते हैं खलियर जी और की इसको सिरफ इत materiality level apply नहीं होता कुछ transaction ऐसी हैं जिन पर materiality level apply नहीं होता इसका मतलब क्या भला कि कुछ transaction ऐसी हैं जो 1% of profit की भी हो ना या even 0.1% of profit की भी हो उनको भी हम material समझते हैं लेकिन ये कौन से cases हैं ये अभी आपने नहीं सोचना अभी ना सोचें अभी सिरफ जिस level पे मैं लेके जा हो ना जिस तरीके से सुचवा रहा हूं आपको उसी तरीके से सोचें इस वाले case को side कौन कौन से transaction हो सकते हैं ये भी नहीं पढ़ना और कोई question कोई question है हाई जी-जी ये अच्छा question है इसका जवाब भी एक जगा पे लिखा हुआ है क्या level of assurance को change किया जा सकता है यानि client ने शुरू में कहा reasonable assurance और बाद में कहा sir limited या शुरू में कहा सर limited assurance बाद में कहा reasonable याद रखिए का audit में हर चीज़ change हो सकती है लेकिन इसकी proper justification होनी चाहिए अगर reasonable justification है तो level of assurance change हो सकता है during audit अगर reasonable justification नहीं है तो नहीं change होगा ठीक है यह बाद समझे आप मुझे पताईए आप audit का subject पढ़ने आए कुछ दिनों के बाद आपने college वालों से कहा नहीं मैंने तो cost में shift करवाना है या मैंने tax में shift करवाना है क्या college वाले कर देंगे पूछेंगे पूछेंगे क्या reason अगर reasonable justification हुई फिर आपको shift कर दिया जाएगा वर्था नहीं किया अगर आपके सर मेरा conflict आ रहा है मेरा दूसरा subject भी है इसकी class लेता हूं तो दूसरा जो आप 15-20 का gap आ जाता है कालिज वाले करेंगे बिल्कुल यह reasonable justification आओके करो और अगर आप कहें नहीं सर मेरा दोस्त भी उसके class में है तो मैं उसके बगार मुझे lecture की समझ नहीं आते है तो reasonable justification नहीं है कालिज वाले shift करेंगे क्या exactly उसी तरह जब client हमारे पास आता है न हम याद रखिए का हम client के appointed तो है हम client के nocker नहीं है हमने international standards के असूलों के मताबिक काम करना होता है client की instructions के मताबिक काम नहीं करना होता ठीक है अब आप doctor के पास जाते हैं यह आप decide करते हैं किस doctor के पास जाना है लेकिन जिसके बास भी जाते हैं आप उसको section नहीं लेते हैं कि इदर से चूरी इदर से टांगा कर यह गर्वो गर्वो काता है भाई यह मेरी किताब हमें लिखा हुआ यह मेरे पे छोड़ दे के मताब ही काम करते हैं और इंटरनेशनल स्टेंडर्ड यह कहते हैं क्लाइंट कभी भी कोई भी चीज चेंज करने को कहे ना तो आप में देखना उसकी रिजनेबल जेस्टिफिकेशन अगर है तो चेंज करना वरना चेंज नहीं करना क्लियर हो गया क्वेशन मेरे भाई का अगर अच्छा देखें अगर काम कंप्लीट हो जाए तो फिर तो नहीं ना अगर सारा सेशन हतम हो गया और फिर सुर्ण ने कहा जी मुझे ला में ट्रांसवर कर दे तो जब रिजनेबल एशोरां से कंप्लीट हो गई रिपोर्ट स्वाल ही पैदा नहीं होता उसके बाद चेंज होने का हां लिम्टेट से लिम्टेट पर भी आ सकते हैं लेकिन यह बाद में पढ़ेंगे क्योंकि अगर इस स्वाल का जवाब दूंगा ना तो इसमें एक और फिर आपने स्वाल पूछने आगे ठीक है स्वाल से स्वाल नह हो सकते हैं लेकिन खतम होने से पहले इसको हम कहते हैं डूरिंग इंगेजमेंट अगर इनका क्वेशन थोड़े से मुख्लिफ अलफास के साथ मैं बता रहा हूं अगर हम किसी चीज़ की कोई स्पोर्टिंग डाकुमेंट वेरिवाई कर रहे हैं और वो डाकुमेंट मुज यूज़ नहीं है तो क्या लोगों की जबानी करामी गवाही के ऊपर हम रिपोर्ट साइन कर सकते हैं आप नहीं जबानी करामी बातों वरना तो मैंटिमेंट जबानी करामी आपको का देखी सर सारा कुछ ठीक है कुछ भी नहीं मारे पास कुछ भी नहीं हमारे पास हो सारा गुछ ठीक है हम क्लाइंट को कैसे जस्टिफाइ करवाएंगे कैसे प्रूफ करवाएंगे कि हम उसे जो शोनस दे रहे हैं वो रिजनेबल है के लिंटेड अच्छा पहले तो ये बताएं क्लाइंट को कैसे पता चलेगा है कि हम उसे जो शोनस दे रहे हैं वो reasonable है के लिंट एक और पहले agreement हो सकता हम agreement reasonable का करें शोनस लिंट देते हैं उसे कैसे पता चलेगा agreement में लिखा रिपोर्ट से शाप report के अंदर conclusion लिखा होता है में वह वर्डिंग पड़ता है उसे पता चल जाता है अगर तो वर्डिंग है ना इन आवर ओपीनियन से कठा लेमिटिड का किए ऑफ कुछ आडिटर करते हैं ये का और खलत करते हैं होना नहीं चाहिए मैं तो जिसमें हमें कॉआंट यहांट पद़ता कैंज्kem सियांं के मिल में था है अपन्हाइन होता है का और यह कहते हैं को चौन करता बहुटा अगर हमने कोई कांप करना था नहीं किया और क्लाइंट को जूट मूट गलन रेपोर्ट देती है तो इसमें क्लाइंट का कसूर नीं मना जाएगा किसी का मना जाएगा यह आई कैप का अपना एक सिस्ट्रम है हर साल जितने भी पाकिसान में आईटर्स हैं सेंपल बेस के उपर चेक करता है कि इनों ने अडिट ठीक है के नहीं इनके पास एविदेंस है के नहीं क्योंकि आपने शायद कभी सुना हो कि जी आपको अडिट रपोर्ट चाहिए पां तो वो होती है रपोर्ट बगार एविदेंस के अगर इस तरह के केस आई कैप पकड़ देना आई कैप इसकी माफी नहीं देता पहे क्योंकि वह कहता है एक रिक्वाइड एलिमेंट है इसका मतलब है आपकी यह काम किये बगार बैटके गलत रपोर्ट दे रहे हैं आपको सब्सक्राइब करना दूर की बात है जी और की क्वेस्टन एक मिंट है यह हाइड में से क्वेस्टन आ रहा है थोड़ा सांची बोलिएगा क्या क्वेस्टन इनका यह है कि अगर कंपनी हमसे ही फाइनेशल स्टेट्मेंट प्रिपेर करवाती है और फिर बाद में हम ही इसका अडिट करते हैं तो अच्छा इतना क्वेस्टन हुआना मैं यहीं पर रुग गया इससे आगे मैंने नहीं सुना और अगर कहीं पर ऐसा होता है तो गलत है क्यूंकर जो बंदा फाइनेशल स्टेटमेंट को चाहे नहीं कर आप कभी गलती निकालेंगे कोई तो जो फाइनेंशल स्टेटमेंट प्रपेर कर रहा है अगर उसी को क्या दिया जाए कि चेक करो तो वो की गलती निकालेगा कभी कभी भी नहीं तो ऐसा नहीं किया जाता है ऐसा करना गलत है जी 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 देखें हम फाइनेंशल स्टेटमेंट में याद रखिये एक नुकता भी नहीं लगा सकते है एक एरिया तो दूर की बात है सेल्ज या पर्चेस का एरिया या बैलेंशीट सिर्फ प्रिपेर करना बाकी ना करना या सिर्फ डैटर्स प्रिपेर करना बाकी ये तो दूर की बात है हम as auditor financial statements पर एक नुक्ता भी क्योंकि ये preparation of financial statement में आ जाएगा तो हमारा code of ethics है वो कहता है कि जो auditors है external auditors है वो financial statement और अलफा इस्तमाल करते हैं और part of financial statement नहीं कर सकते प्रपेर नहीं कर सकते हैं वो आगे क्या होता है आगे चलेंगे अभी मैंने सारे student को साथ लेके चलना है बाद उकात कुछ concept की आगे कहानिया भी है कुछ exceptions भी है वो मैं भी बताना शुरू कर दूंगा आप complex हो जाएंगे कुछ रोंड में ऐसे शायद पहले कुछ नहीं concept है उनके पास लेकिन वो उसको मैं discuss नहीं कर रहा है कि और की question internal auditor के बारे में बता दो एक्स्टरनल आडिटर एक्स्टरनल आडिटर है अगला समझ के इंटरनल आडिटर है नहीं सच बात है मुझा नहीं करते हैं यानि कहने का मतलब यह एक्स्टरनल आडिटर एक्स्टरनल पार्टी है internal आडिटर असल में इंप्लाई ओफ दे कंपनी है जो चार्ड़र गांड़न भी है management वो खुद से भी चेकिंग कर सकता है तो खर ले अच्छा आपको एक मज़े की बाब बताओ sometimes internal आडिटर ज्यादा competent होता है external आडिटर से और competent ना भी हो उसके पास knowledge उसके पास information उसके पास उस organization का work experience external आडिडर से ज्यादा होता है लेकिन still सारी दुनिया internal आडिटर की किसी बात किसी रिपोर्ट पे इतबार नहीं करते सिर्फ external आडिटर की बात पे इतबार क्यों एक reason की वज़ा से independent independent होना इतना है अगर external आडिटर independent नहीं है ना तो लोग कहते हैं बाई तुम्हारा आंगी क्या जूरू हो थी फिर तो इंटरनल आडिटर अगर वही काम करें जो external आडिटर करेगा तो फिर भी याद रखें वह assurance engagement नहीं कहलाएगी क्योंकि उसमें इंटरनल आडिटर दूसरे कुछ कामों के लिए रखते हैं वह management अपनी तसली के लिए रखते हैं क्योंकि असल में external आडिटर ना साल के बाद आता है तीन-चार मिने के लिए बाकी की आठ नौ मिनों में वह नहीं होता तो अगर कंपनी ने बाकी के चीजों की भी verification या कुछ और extra काम करवाने हो तो फिर इंटरनल आडिटर को रख लिया जाता है हाँ क्या अगर shareholder भी Chartered Accountant हो और वो आडिट करे क्या वो भी dependent येस वो भी dependent हो जाएगा हमने पढ़ा था ना कि आडिटर को ना management का relative होना चाहिए ना shareholder का relative होना चाहिए और के question जी going concern क्या होता है ये मैंने अल्ला जानता है लफज मुझे अभी तक बोला ही नहीं इसको छोड़े मुझे नहीं पता क्या है अब चलते हैं आज के लेक्टर आपको याद होगा हमने एलिमेंट्स ओफ शोरंस इंगेजमेंट्स टुड़ी किए फाइव ऐलिमेंट्स थे थ्री पार्टी लेशेंशिप सब्जेक्ट मेंटर शुटेबल क्राइट एरिया एविडेंस रीट एन शोरंस रपोग अगर आज को समझना चाहते हैं रिविव को समझना चाहते हैं इन पांचस़ड़े इनके अंदर अदिती या ऱकवर हो जाता है पांच चीज़ों के गिर्द घुम रहे होते हैं ठीक है इन्हीं पांच चीज़ों के कौन कौन सी चीज़ें थ्री पार्टी सब्जेक्ट मेटर सुटेबल क्राइटेरिया अब हमने अगले कुछ लेक्चेश में इनी कंसेप्स को इनी एलिमेंट्स को वन बैवन डिटेल में स हैं दो ऐलिमेंट्स स्टडी कर रहे हैं उन 5 में से दो ऐलिमेंट्स पहला ऐलिमेंट है सब्जेक्ट मेटर सब्जेक्ट मेटर और दूसरा ऐलिमेंट है suitable criteria suitable criteria बाकी एक शोटा सा कंसर्ट है यह भी कवर करेंगा यह सब्जेक्ट मतर्ट अच्छा मुझे बताईए सब्जेक्ट मैटर किसको कहते हैं सब्जेक्ट मैटर कहते हैं वह information जो management प्रिपेर करती है जो responsible party प्रिपेर करती है और प्रैक्टिशनर उसको वैरिफाई करता है हमा वो कुछ भी हो सकता है वो कोई भी financial statement भी हो सकते है नॉन फाने लेकिन हमारे इस लेबस किया तक हमेशा करते हैं अच्छा अगर financial statement आपको समझ आ गई है तो मुझे बताईए financial statements में कुन कुन सी चीज़ें शामिल होती हैं complete set of financial statements में एक दो तीन चार पांच चीज़ें शामिल होते हैं कुन कुन सी बैलेशी इंकम statement statement of changing the day cash flow statement नो सुदा कांट्स यह चीज़ें शामिल होते हैं पाज ना चार ना शेल यह जहन में रखेगा ना इससे कम इससे ज़्यादा ठीक है प्रैक्टिस में कुछ सी ए फर्म्स जब आड़िट पोर्ड दे रहे थी तो आड़िट पोर्ड के इंदर ना हम लिखते हैं कि वी हैव ऑड़िटिड बैलेंस शीट इंकम सेट्मेंट शांट चेंज़ेंग टी कैस्ट नोट सुदा कांट्स ओ अबीसी कंपनी फार सबना घाइब था हम अबनी फारिक कर देते हैं में क्या लाइए इसका मतलब के सब्ड़ेंट के सब अगर कलाइट कैता है ने ने आप इनप इनि चार का करें तो फिर आप अन्मोडिफाइड ना दे चाहे चारों चीजें ठीक भी हों चाहे चारों चीजे चाहे चछोटी सी एक्जेम्पल देंगे के मोडीफाइड क्लाइंट क्या कहेगा सर जी है जो जो चीज लिखी हुई है वो टो ठीक है ना जो घलत वह तो ने लिखी नई तो आपको यह चाहें कंगे जो सब्सक्राइब इसका तो गलत मेसिट अधिसारव सब्सक्राइब मुझे दखे मुझे याद है जब प्राइमरी स्कूल में बढ़ता था हमारे स्कूल का एक पियन था वो कुछ नहीं करता घूमता फिरता रहना सोते रहना तो काम शाम नहीं करता था एक दिन उसको नोगरी से निकाल दिया तो वो आके न मुझे याद है आके हेड मास्टर साब को कहने किया है थादी मैंने किया किया है उन्हें ने का भाई तुमने कुछ नहीं किया इसलिए निकाला है तो कुछ ना करना भी समटाइम गलत होता है कुछ ना करना भी अगर डैटर बैडड़ हो गए पर वियन रिकार्ड नहीं की यह ना करना भी गलत है डेयप्रिसेशन घलत रिकार्ड करना तो घलत है ही है, डेयप्रिसेशन रिकार्ड ही ना करना, यह भी घलत है, तो अगर client ने पांच के बज़ाए चार स्टेटमेंट बनाई है पांच भी स्टेटमेंट बनाई नहीं लेकिन जो बागी चार बनाई है वह ठीक है आप क्या कहेंगे कि यह चार हो ठीक है नहीं आप कहेंगे कि पांच भी होनी चाहिए थी जो इसने नहीं बनाई इसलिए हम मोडिफाइड बोड दे रहे हैं तो याद रखें पांच कंप्लेट सेट में इंक्लूड करता है तो आपने उसे क्या कहना है इसके नेम डिफरेंट हो सकते हैं उससे मसला नहीं है आप बैलेशीट को सेटमेंट फानेंश से सेंक्या नहीं है आप सेटमेंट को सेंसे मसला नहीं हूं लेकिन चीज़ें पांचो पूरी होने चाहिए मुझे यह उसमें असल रिपोर्ट पढ़ेंगे ना तो उसमें यह लाइन ने लिखे होती है इस फाइनेंशल सेटमन गीव टू एंड फेर विव्यू उसमें क्या लिखा होता है बला बैलेंश इडिंक फेर वो तो बैट टाइम बचाने के लिए जल्दी जल्दी फाइनेंशल में कहता हूं कलियर अच्छा आपने अगर लॉम में पढ़ा हुआ ऐसी लॉम में नहीं भी पढ़ा हुआ तो भी बता रहता हूं जब शेर होल्डर के पास फाइनेंशल सेटमन जाती है ना साथ में अर्ड रिपोर्ट भी जाती है यह पता है आपको तो फिर यह भी पता होगा साथ में ड डिरेक्टर रिपोर्ट भी जा रही है डिरेक्टर रिपोर्ट में कुछ गलति है हम क्या कहें कि इस फईनेंशल सेटमेर्स गेव ट्रू्ट यह लिखेंगे कितने सूवंट का ख्याल है विव टू अंड फेयर ये लिखेंगे कितनों का ख्याल है ये लिखेंगे इस फाइनेंशल स्टेटमेंट है। नहीं सब्सक्राइब ये लिखेंगे। हाँ एक अच्छा आडिटर होने के नाते हम शायद किसी तरीके से ये बात उनको पहुंचाने की कोशिश करें कि डेक्टर पोर्ड में गड़बड़ा है लेकिन याद रखें हमारी हमारा काम ठीक है दुनिया का कोई बंदा हमें यह नहीं कह सकता कि आपने काम गलत किया हमारी क्या के चाहिए कि आगे चलें अच्छा हम कहते हैं फाइनेंशल स्टेटमेंट्स गिव टू एंट फेर विवी का अच्छा इसका एक मतला है कंसेप्शुल और एक मतलब है टेकनिकल वर्ड जो आपने एक्जैम में लिखना है कौन सा बताउं नो पहले कंसेप्शुल फाइ payments to Sickly true-aze you का मतलब है यह financial statements आयाफेरस के मुताबिक मनी है जब financial statements commun कि मुताबिक बनें nearest activity है तो हम क्या कहेंगे कृइफेर और जब financial statement pół है के मुताबिक नहीं बनेंगी कों क्या कहेंगे फइनेल से मैंट्स नLD ту आपने IFRS पढ़े हैं कोई एक IFRS का नंबर बताएं 16 की कोई एक requirement बता दे फिक्स हैसल बाला ना प्रापर्टिव लॉन एक्विपमेंट कोई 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 कर ले आई एस की कोई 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 होने चाहिए यह कहता है ना अगर वो डिस्कलोईयर्स हैं financial statement में तो हम क्या कहेंगे financial statements give और अगर वो डिस्कलोईयर्स नहीं है यह है conception में लेकिन exam में जब आए तो आपने कैसे लिखना है आपने लिखना है पहली चीज़ true and fairview का word कहीं पे भी define नहीं हुआ ना accounting standards में ना auditing standards में ना law में इसलिए normally हम इस पर अपनी judgment apply करेंगे यह ऐसी होता है ना जो चीज़ कहीं पे define ना हो उसमें judgment apply होती है कि नहीं होती है तो कहते है जनली true means free from error, fair means free from undue bias in financial statements ठीक है और चुकर यह term कहीं पे define नहीं हुई इसलिए financial statements true and fair we present करती है के नहीं यह decision करते हुए हमें अपनी judgment को use करना पड़ता है हमें अपनी judgment को use करना पड़ता है यह बात समझा रही है चले इसका सिरफ रटा लगाएं छोड़े इसको यह clear हो गया अब अब बहुत अहम concept आगे हम discuss करने जा रहे हैं कि financial reporting framework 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 कहले या criteria कहले एक ही बात है ठीक है financial reporting framework का मतलब है financial reporting करते है financial statements को financial statements prepare करने के लिए rules and regulations framework तो आपने इससे पहले भी कई दफा शायद वर्ड सुना इसका मतलब बता है rules वह ऐसी चीज़ जिसमें rules लिए लिखे होते है है तो financial reporting framework का मतलब है वह rules and regulations to prepare financial statements financial reporting framework का मतलब क्या है rules and regulations to prepare financial statement यानि हम financial statements किन rules के मताबिक बनाएंगे हमसे मुराद management है management financial statements बनाएगी कुछ ना कुछ rules के मताबिक बनाएगी उससे कहते है financial reporting framework क्या दुनिया में financial reporting framework की एक ही टाइप है बहुत सी types बहुत सी types है financial reporting framework को different types में classify किया जाता है एक कुछ financial reporting framework है जो के आम अवाम के लिए बनाए जाते हैं अच्छा आपने cost पर लिए cost उसमें concept होता है types of cost एक होता है fixed cost और variable cost कुछ orbit types होती है fixed cost variable cost और फिर होती है manufacturing cost और selling cost ये भी होती है manufacturing cost selling cost orbit types होती है अच्छा मुझे ये बताईए मुझे ये बताईए जो ऐसा possible है कि जैसे rent है factory का rent है ये fixed cost है के variable फिक्स ये fixed cost है अच्छा आगे चलें ये manufacturing cost है के selling admin cost है factory का rent है manufacturing इसका मतलब ये हुआ के हम cost को different ways में classify करते हैं के एक cost एक classification में आ रही हो और वो किसी दूसरी classification की type में भी आ रहा हो वो किसी दूसरी type में भी आ रहा हो possible है क्या बिलकुल possible है तो framework को classify करने की एक type है के framework general purpose है के special purpose और एक type है के framework fair presentation है के compliance framework है ठीक है अब नाम से ही जाहिर है general purpose framework का मतलब क्या है ऐसा framework जिसके मताबिक जो financial statements बनाई जाएं वो आम अवाम के लिए है general public के लिए wide range of users के लिए है अगर financial general purpose framework कों सा है जो ऐसी financial statements बनाता है जिसमें ऐसे rules and regulation लिखे हैं के जो आप उनके मताबिक financial statement बनाएंगे वो आम अवाम के लिए होंगी wide range of users के लिए और special purpose framework यह ऐसा framework है जो किसी specific user के लिए बनाया जाता है वो बाकी users के लिए नहीं है general purpose framework के मताबिक जो financial statements बनेंगी ना जो general purpose financial statements होंगी वो किल लोगों के लिए है wide range of users के लिए और जो special purpose framework है जो special purpose financial statements है यह किन के लिए है special users के लिए तो अगर concept समझ आ गया तो मुझे बताईए आई एफ और एस general purpose है special purpose और टेक्स बेसिस यहां पर बात समझ आ गए अगर समझ एक और एक और एग्जेंपल दे दूँ एक advanced concern भी यहां पर साथ आईच करें जनल purpose में सोच के बताईएगा थोड़ी judgment भी है special purpose में क्या यह लिखने की जड़ूरत है कि यह financial statement फिस बंदे के लिए हैं बाकी लोग इस्तमाल ना करें special purpose में क्या special purpose में यह लिखना चाहये कि यह financial statement इस यूजर के लिए है बाकी इस्तमाल ना करें तो हमें यह फाइनेशल स्टेटमेंट टेक्स बेसिस के मताबिक बनी है सिर्फ FBR यूज करें बाकी ना करें और जनल परपस फाइनेशल स्टेटमेंट में लिखने की जुरूत है इसको तो कोई भी सब के लिए इसका मतलब यह है Special Purpose Framework Specific Users के लिए है इसमें Specific Users को Identify कर देना चाहिए और कोशिश करने चाहिए Financial Statement सिर्फ हिंदी को मिले दूसरों के हाथ में आ जाए दोनों में फरक समझ आ गया आगे चलते हैं इसको फिर बाद में दुबारा किसी चेप्टर में पढ़ेंगे Framework यानि Framework का मतलब क्या है Rules and Regulation to Prepare Financial Statement इनकी एक क्लासिफिकेशन है Fair Presentation Framework और Compliance Fair Presentation Framework और Compliance ठीक है Journal Purpose Special Purpose तो समझ आ गई अब क्या पढ़ने जा रहे हैं फेर प्रेजेंटेशन फ्रेमवर्ग इसको एक्स्प्लेंड करते हैं में के एक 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 कहानी के जरीए से छोटे होते माने एक जगा पे कहानी पड़े थी आपने भी शायद सुनी हो कभी एक बाप अपने बेटे को मिले पे ले गया दिखाने के लिए तो बाप ने बेटे को कहा कि यहां पे खड़े रहो मैं भी थोड़ी दिर में आया जब तक मैं आया तुम हिलना नहीं तुमने कही जाना नहीं है उसने का ठीक है अब बाप चला गया साइड पे क्या हुआ कि आग लग गई आग लगी उदर बागम बाग कोई इदर बाग रहा है कोई इदर बाग रहा है तो बाप शायद वो कही रस्ता बूल गया होगा या इदर अधर होगा अब बेटा जो था वो अपनी जगा पे खड़ा हुआ है आग बढ़ रही है क्रीव आते हैं लोगों ने का भागो एपनी जान बचाओ उसने का नहीं मेरे वाले साब ने का था कि जब तक मैं ना हूना तो उन्हें इसी जगापे खड़े रहा है मैं इसी जगापे खड़े रहूँगा वो नहीं हिला आग आई जला गई वो मर गया मुझे आप ये बताई आप में से कितने स्वार्ण का ये ख्याल है कि उस बच्चे का ये अमल ठीक था उसे यही करना चाहिए था भी फर्माबरदार बच्चों की तो यही निजाने है फर्माबरदार की निजाए ठीक है लेकिन बाप का मकसद हरगेज यह नहीं होगा कि वही आग भी लग जाना तो उसके तो जहन में यही होगा ना रर्श से ज्यादए गूमना ओजाए इस वज़ा से काऊगा इस वज़ा से थोड़ी काऊगा कि आग भी लग जाते तुमने हिलना नहीं है तो आप यह समझते हैं कि उसे बजाए ये के जो बाप ने अर्डर दिया है बलाइंडली कमप्लाइ करने की बजाए अगर सिच्वेशन का जाइजा लेके उसे लगे कि इसमें उच नीच करके बेहतर कोई सिच्वेशन में जाया जा सकता है तो उसे उच नीच कर लेनी चाहिए थे अगे रिकते कर लेनी चाहिए इसी तरह हमारे फ्रेम रक की दो टाइप्स हैं हमारे कुछ financial reporting framework हैं जो ये कहते हैं कि ये rules हैं इनके मताबिक financial statements बनाओ और अगर आपको लगे ना कि किसी situation में किसी requirement से departure करके requirement से departure करने का मतलब क्या है लैदा करके वाइलेट करके presentation fair हो सकती है मजीद बहतर हो सकती है तो कर ले और अगर लगे के additional disclosure देके भी financial statements fair हो सकती है तो कर ले यानि कुछ financial reporting essay framework है जो ये कहते हैं management को अगर financial statement बनाते हुए आपको लगे किसी requirement से departure करके या कोई additional disclosure देके financial statement की presentation improve हो सकती है वो fair हो सकती है तो वो कर ले तो वो कर ले और कुछ financial reporting framework है जो ये कहते हैं कि भाई rules हम भी बता रहे हैं तुमने इस rules को follow करना है लेकिन अगर तुम्हें लगे कि additional disclosure या departure से financial statements improve हो सकती है presentation fair हो सकती है तो तुमने नहीं करना blindly हमारे rule को आग भी लगी हो चाहे blindly हमारे rule को follow करो ये compliance framework कहता है फिर presentation framework क्या कहता है कहता है हमारे rule को follow करो लेकिन अगर आग लग जाएना तो दाएंबाय कर लो ठीक है एडिशनल भी कर लो डिपार्चर भी कर लो दस requirement है दस की यारा भी कर लो दस की नो भी कर लो station के लिहास है इजाज़त है और compliance framework क्या कहता है ना कम ना ज्यादा अगर financial reporting framework में additional disclosure या departure की इजाज़त हो ये acknowledgement हो ये acknowledgement हो ये statement हो ये permission हो कि आप ऊंच नीच कर सकती हैं तो वो framework कौन सा होगा और इजाज़त नहीं देते क्या है जो हमने कहा दिया उसी के मतब़ी करना है compliance framework टेक है और ये भी कहते हैं कि framework को कंपलाइ करो फेर प्रेंटेशन भी क्या कहता है कि बाते मानों हमारी लेकिन फिर आगे इजाज़त भी देता है लेकिन acknowledgement भी करने के लिए तो कर लो घासे रखिए का रिक्वाइर्मेंट्स में भी है कम्प्लाइंस फिर्मक में फरक यह नहीं है कि एक मानना कि और किस एक्स्टेंट थक वा परकुछ सीज़ को अगर उच नीच करने से presentation fair होती हो तो कर लो compliance पर कहता है नहीं करने जैसे इसको एक example से समझते है आई एफरस वाले यह कहते है accounting policies को consistently apply होना चाहिए यह IS8 में पढ़ा होगा आपना लेकिन साथ ही साथ वो यह भी कहते हैं कि अगर कभी accounting policy change होने से financial statements का view fair होता हो तो fair presentation achieve होती हो तो वो कर ले आप बताईए जितनी counting आपने पड़ी है counting policies change करने की जाज़त है के नहीं तो बताईए इस requirement को सामने रखे बताईए IFRS fair representation है के compliance और अगर tax वालों को हम यह कहें कैसार अगर हमारी सारी income को exempt कर देना तो financial statement बहुत ही fair present होगी FBR वाली जाज़त देते हैं कहते हैं जो rule हमने बता दिया ना उसी के मताबिक काम करना है ना एक चीज़ कम ना एक चीज़ ज्यादा अगर हमारे ख्याल में कोई उच नीच करने से presentation fair होती भी हो तो वो जाज़त नहीं देते हैं कंप्लाइंस फ्रेम मर्क विफर एक समझ है आप चलिए एंड में एक questions आपको दो स्टेटमेंट दे रहा हूं अच्छा ये वाली बात अब क्वेस्टन ज्यादा हो गये थे तो यह एप्ली केबल फ्रेम में की बात हम नेक्स लेक्चर में पढ़ेंगे ठीक है मैं आपके सामने दो स्टेटमेंट दे रहा हूं अगर आपने इसका जौब ठीक बता दिया इसका मत्तब है जो कुछ मैंने समझाना था आपको समझ आ गया दो स्टेटमेंट ना है मैंनीजमेंट ने अपनी फाइनेंशल स्टेटमेंट इस और ने अपनी रिपोर्ट में ओपीनियन दिया है मैं ओपीनियन आपके सामने रख रहा हूं आडिट pictureры लेक्तर से कुछ लाइंश उठाके आपके सामने रख रहा हूँ आपने बताना है यह जो audit report है यह किस framework की financial statements को audit करते हुए बनाई दिया है ठीक है सुने एक audit report हमने पड़ी उस पे लिखा हुआ था these financial statements have been prepared for ABC bank only and should not be used for any other purpose general purpose है नहीं है और एक report थी उसमें इस तरह की कोई भी बात नहीं लिखी हुई थी अच्छा ना ही यह लिखा हुआ था कि यह किसी खास बंदे के लिए है और ना ही यह लिखा हुआ था कि यह सब के लिए उसका मादब क्या है और सब के लिए है शाबार दोनों में फरक समझा गया है अगली यह एक्जैंपल लिखा हुआ है इस फाइन जैटनेंशल स्टेट्मेंस है बेन पिरिपेर्ड इन अक्टर्टनस विद इंटर्नेशनल फाइनशनल फाइनशनल डपर्टिंग स्टेंडर्स एंड गिव टू एंड फेर व्यू बलकि अचल नहीं मैं चेंज करूँ आया फारे से आपको पता चल गया फोर है इस फैनेंशल स्टेटमेंट्मेंट्स है बिन प्रिपेर इन अकॉर्डंस विद रूल्स एंड रेगूलेशन्स इन कंपनी ए बस यहां पर खतम और अब सुने इस फैनेंशल स्टेटमेंट्स है विन प्रिपेर इन अकॉर्डंस फिज रूल्स एंड रेगूलेशन्स इन कंट्री ए एंड रिस्पेक्टिवली गिव ट्रू एंड वेर्यू याद रखे अब टेकिनिकल बाप बता रहा हूँ कम्प्लाइंस फ्रेमवर्क में हम सिर्फ कम्प्लाइंस शो करते हैं कि फैनेंशल स्टेटमेंट इस फ्रेमवर्क के मताबिक है आगे कुछ नहीं कहते हैं जबके फैनेंशल स्टेटमेंट इस फ्रेमवर्क में हम यह भी कहते हैं कि इस फैनेंशल स्टेटमेंट इस फ्रेमवर्क और आगे यह भी लिखते हैं और आपके सामने कभी कोई भी रिपोर्ट आ जाना है और आप नहीं देखना हो कि यह कंप्लाइंस फ्रेमवर्क के मताबिक है या fair presentation के मताबिक है आप उसका opinion पड़े और देखे उसमें fair presentation की बात कर रहा है के नहीं true and fair view की बात कर रहा है के नहीं अगर उसमें fair का word आ गया इसका मतलब है fair presentation है और अगर सिरफ उसने इतने ही लिखा इस financial statement have been prepared in accordance with this framework आगे silent तो फिर वो compliance framework होगा बेबास समझाई तो मुझे बताईए अगर आपके सामने कोई statement लिखी जाए तो क्या आप इस काबिल है बता सके के ये general purpose है के special purpose ये fair presentation है के compliance framework चले अभी सिरफ आपको types of framework बताईए आगे अब इनके मताबिक wording में क्या change आता है वो भी जबानी करामी बता दिया लेकिन return farm में भी हम पढ़ेंगे अभी नहीं आगे चलके अगर आप IFRS की सारी requirements को पूरा करते हैं तो वो हाँ अगर चेंज करना चाहिए इनका क्वेस्टन यह है सर क्या कोई situation है कि हम IFRS में कोई ऊंच नीच करें और स्टिल फाइनेंश स्रेमें ट्रू एंड फेर वियू बिल्कुल है इसके लेकिन फिर कहते हैं अगर चीफ करने के लिए चेंज करना चाहते हैं आप तो कर सकते हैं चलिए याद करा यह बूलना चाहूं यह आपको समझाना और असाइन्मेंट आपने लाजमी करके आनिया मंड़े पर खतम करते हैं करना झाल करता है लाद करें आपको need करता तो करता यह त्क रखता हैं झाल झाल